आप सभी ये बात जानते हैं कि हमारी जो मसल है वो कई सारे मसल फाइबर के बंडल से बना हुआ है और उसकी जो इकाई सेल है वो है मसल फाइबर। इसे ही मसल की सेल कहते हैं। पर क्या आपको ये पता है कि हमारी ये जो मसल फाइबर है इसकी भी एक यूनिट है। ये कई सारी यूनिट्स आपस में मिलकर मसल फाइबर्स का निर्माण करती हैं। इसका नाम है sarcomere. ये sarcomere कैसे बने होते हैं? ये sarcomere तीन प्रोटीन से मिलकर बने हुए होते हैं। actin जिसकी वजह से थिन फिलामेंट बनता है, myosin जिसके वजह से थिक फिलामेंट बनता है, और टिटिन एक इलास्टिक प्रोटीन जो थिक फिलामेंट को कनेक्ट किए रहता है। ये स्प्रिंग के आकार का होता है। ये तीनों प्रोटीन इस तरीके से अरेंज्ड रहते हैं कि जब ये स्लाइड करते हैं तब मसल में एक मैकेनिकल फोर्स जनरेट होता है जो कि टेंडन के थ्रू बोन में ट्रांसमिट हो जाते हैं और हम मूवमेंट कर पाते हैं। देखिए, आज के इस वीडियो में हमें यही जानना है कि हमारी ये जो मसल है वो काम कैसे करती है और हम यही जानने वाले हैं। देखिए, क्या होता है कि हमारे मसल को काम करने के लिए सबसे जरूरी होता है हमारे नर्वस सिस्टम से आने वाले सिग्नल की, जो कि मोटर न्यूरॉन से आते हैं। होता यह है कि जैसे ही हमारे ब्रेन से सिग्नल आता है हमारे मसल के तरफ, हमारे न्यूरोमस्कुलर जंक्शन पर एक न्यूरोट्रांसमीटर एसिटिलकोलिन मसल के ऊपर मौजूद रिसेप्टर से बाइंड हो जाते हैं और एक केमिकल प्रोसेस चालू हो जाता है जिसकी वजह से मसल कॉन्ट्रैक्ट होता है और इसके अंदर जो प्रोटीन होते हैं वो एक दूसरे से स्लाइड होने लगते हैं और फिर इससे जो मैकेनिकल फोर्स जनरेट हुआ है वो बोन में ट्रांसमिट हो जाता है और हम मूवमेंट करने लगते हैं। चलिए थोड़ा विस्तृत तरीके से जान लेते हैं। देखिए, ये बात तो आप जान ही गए होंगे कि हमारा जो मसल है वो कॉन्ट्रैक्ट होकर हमारे शरीर में मूवमेंट कराता है, यानी सिकुड़कर। अब देखिए, जैसे ही हमारे ब्रेन से नर्व के थ्रू सिग्नल आता है न्यूरोमस्कुलर जॉइंट पर एक्शन पोटेंशियल के थ्रू, ये क्या करता है, न्यूरोमस्कुलर जॉइंट पर नर्व एंडिंग पर एसिटिलकोलिन न्यूरोट्रांसमीटर जाकर मसल फाइबर के ऊपर एसिटिलकोलाइन रिसेप्टर से बाइंड हो जाता है, जिसके वजह से सार्कोलेमा में, जो कि मसल फाइबर की आउटर मेम्ब्रेनस लेयर होती है, उसमें सोडियम आयन का इन्फ्लक्स होता है, जिसकी वजह से एक एक्शन पोटेंशियल जनरेट होता है जो मसल फाइबर के आउटर लेयर सार्कोलेमा में मौजूद ट्रांसवर्स ट्यूब्यूल से होते हुए हमारे मसल फाइबर के जो आउटर लेयर है सार्कोलेमा, वहीं पर जाता है। आपको बता दें कि ये जो हमारी मसल फाइबर का आउटर लेयर होता है उसके ऊपर सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम नाम का एक संरचना होता है जो कि कैल्शियम स्टोरेज की एक मेम्ब्रेनस लेयर होती है। देखिए, जैसे ही ये एक्शन पोटेंशियल ये सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम पर पहुंचता है, ये कैल्शियम आयंस को रिलीज कर देता है जो कि मसल फाइबर के अंदर ही डिफ्यूज हो जाता है, जहां पर ये जो मसल फाइबर के अंदर प्रोटीन होते हैं actin, myosin और टिटिन जैसे प्रोटीन, उनके ऊपर काम करने लगता है। ये कैल्शियम आयन इसी मसल फाइबर में मौजूद जो actin प्रोटीन है, जो थिन फिलामेंट से बनता है, उसके ऊपर बाइंड हो जाता है, जिसके कारण से ये जो प्रोटीन के बैंड हैं ये शिफ्ट हो जाते हैं, myosin हेड के बाइंड होने वाले एरिया को एक्सपोज कर देते हैं, जिसके कारण से ये जो myosin प्रोटीन का हेड है ये actin से जाकर बाइंड हो जाता है। अगले स्टेज में एडीपी और फॉस्फेट जैसे अणु इन दोनों प्रोटीन के ऊपर जो क्रॉस ब्रिज बना है उसके ऊपर जाकर एटीपी में कन्वर्ट होकर एनर्जी प्रोवाइड कराता है, जिसके वजह से myosin का हेड मूवमेंट करने लगता है और actin प्रोटीन sarcomere के सेंटर की तरफ मूव होने लगते हैं। इसे पावर स्ट्रोक कहते हैं। बाद में यही एटीपी दोबारा से फिर से actin से डिटैच होकर myosin से बाइंड होकर एडीपी और फॉस्फेट में टूटकर दोबारा से वही साइकिल शुरू कर देता है, यानी myosin हेड दोबारा से डीएक्टिवेट और रीएक्टिवेट होकर actin प्रोटीन को sarcomere सेंटर में शिफ्ट करता जाता है और मसल कॉन्ट्रैक्ट होती जाती है और कॉन्ट्रैक्ट होकर ये मसल मैकेनिकल फोर्स को ट्रांसमिट करके मूवमेंट करवाती है। उम्मीद करता हूं कि आप ये बात अच्छे तरीके से समझ गए होंगे। वीडियो को लाइक आप जरूर करना।